leopard की हंटिंग टैक्टिक्स दुनिया के किसी भी जीव को कभी भी मात दे सकती है, इस बात में कोई दो राय नहीं है। कहने को तेंदुआ और शेर दोनों ही ताकतवर होते हैं, लेकिन जब बात रफ्तार और फुर्तीले जानवर की आती है तो leopard बाजी मार लेता है। leopard को हमेशा से तेजी, फ्लेक्सिबिलिटी और छिपकर शिकार करने के लिए जाना जाता है। इसकी धब्बेदार पीली त्वचा घास के मैदानों में अच्छे से ब्लेंड हो जाती है और यही वजह है कि शिकार को इसकी मौजूदगी का जल्दी एहसास नहीं होता। जब कभी एनिमल किंगडम में leopard शिकार करते हैं तो उनका टारगेट फिक्स होता है और ये अक्सर उसे पाकर ही दम लेते हैं। बात अगर शिकार की लड़ाई की हो तो तेंदुए, कुत्ते, बिल्ली, हॉर्नबिल, यहाँ तक कि बंदर से भी भिड़ने के लिए राजी हो जाते हैं। ऐसे में इस जानवर का दूसरे जीवों से भिड़ते हुए देखना तो जरूर बनता है। आज के वीडियो में हम तेंदुए को हॉर्नबिल, बंदर, गैजल, यहाँ तक कि एंटीलोप से भिड़ते हुए दिखाएंगे। यहाँ तक कि हम leopard को जेब्रा जैसे जानवर को घसीट कर अपना शिकार बनाते हुए भी देखेंगे। तो तैयार हो जाइए leopard की कुछ बेहतरीन फीचर्स का लुत्फ उठाने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। Leopard versus monkey. Panthera pardus यानी कि leopard एनिमल किंगडम के चालबाज और फुर्तीले शिकारी हैं। गर्म से लेकर बर्फीले इलाकों में रहने वाले ये शिकारी जमीन पर तो रहते ही हैं, लेकिन पेड़ों पर चढ़ने में भी इन्हें महारत हासिल होती है। ये पहले ही क्लिप आपको बता देगी कि तेंदुए कैसे अपनी हंटिंग टैक्टिक्स में एक्सपर्ट होते हैं। इस क्लिप में leopard ने बंदर को अपने शिकार के रूप में चुना है। ये देखिए कितनी होशियारी से अपने शिकार की ओर बढ़ रहा है। बंदर जानता है कि इससे बचने का कोई रास्ता नहीं है, क्योंकि आसपास केवल दो ही पेड़ मौजूद हैं। इनकी शाखाओं में वो कितनी भी इधर उधर कर ले, लेकिन आखिर में तेंदुआ एक छलांग में ही अपने शिकार को पकड़ लेता है। ये इसके शिकार करने का काफी कूल अंदाज है। इससे पता चलता है कि तेंदुए पेड़ पर भी उतने ही मजे हुए खिलाड़ी हैं जितना कि जमीन पर। Hardwood attack. तेंदुआ आकार में बाघ और शेर से छोटा होता है, परंतु ऊर्जा के मामले में ये बाघ और शेर से फुर्तीला होता है। इनकी स्पेशलिटी है कि ये अपने जीवन का ज्यादातर समय पेड़ पर ही बिताते हैं। तेंदुए को ज्यादातर शिकार पेड़ से ही करना पसंद होता है, क्योंकि ऐसे में ये खुद को बड़े चालाकी से पेड़ों पर छिपा सकते हैं। अब जरा इस क्लिप को देखिए। भले ही जमीन पर हिरण घास खाने में व्यस्त है, लेकिन इसे अंदाजा भी नहीं है कि इसका जीवन खतरे में है। आपको भी शायद इस क्लिप में पेड़ पर छिपा leopard नहीं दिख रहा होगा, लेकिन फिर ये जानवर एक सुपर जंप लेता है और सीधे हिरण पर हमला कर देता है। केवल एक ही हमले में तेंदुआ अपने लिए लंच और डिनर का इंतजाम कर लेता है और बड़ी होशियारी से उसे घसीटते हुए पेड़ पर ले आता है। इससे पता चलता है कि तेंदुए में ताकत के साथ होशियारी भी भरपूर मात्रा में होती है। Leopard versus dog. अब जो रिकॉर्डिंग हम आपको दिखाने जा रहे हैं ये एक सी सी टी वी फुटेज है। हम सभी जानते हैं कि कुत्ते और तेंदुए का कोई मुकाबला नहीं है। हालांकि कुत्ते भी काफी फुर्तीले और अटैकिंग स्वभाव के होते हैं, लेकिन तेंदुए से इनके जीतने का कोई चांस नहीं होता।
क्लिप में मौजूद leopard की ये प्रजाति आमतौर पर भारत में पाई जाती है। जंगलों के कटने की वजह से इनका इंसानों के बीच आना काफी कॉमन हो गया है। कभी कभी ये जीव भोजन की तलाश में भी इंसानों की बस्ती में शिरकत करते हैं और तभी इन्हें कैप्चर कर लिया जाता है। इस वीडियो में leopard पालतू जानवरों को अपना शिकार बनाने के मकसद से आया है। ज्यादातर इस जीव का टारगेट कुत्ते या बकरी ही रहते हैं। देखिए कैसे तेंदुआ दरवाजे पर सो रहे कुत्ते के पास आता है और फिर चार मिनट तक अपने शिकार को निहारने के बाद ये जीव बिजली की रफ्तार से उस पर हमला करता है। हालांकि कुत्ता शोर करके मालिक से मदद की गुहार लगाता है, लेकिन इससे पहले कि लोग कुछ कर पाएं, ये अपने शिकार को लेकर सही मौके पर नौ दो ग्यारह हो जाता है। ऐसा ही एक और घातक हमला आपको दिखाते हैं, जहां तेंदुआ घर के बाहर सो रहे कुत्ते की गर्दन पर वार करता है और उसे खाने की कोशिश करता है। ऐसा लग रहा है मानो leopard को ये जीव मील के तौर पर सर्व करने के लिए रखा गया है। होश में आते ही कुत्ता अपनी जान को बचाने के लिए मौके से फरार हो जाता है, पर तेंदुआ भी कहां आसानी से हार मानने वाला है। वो जो चाहता है सब कुछ उसी के योजना के हिसाब से हो रहा है। कुत्ता सबसे बड़ी गलती ये करता है कि वो जंगल की ओर भागता है, जहां तेंदुआ आसानी से उसे मार सकता है। ऐसे ही एक और क्लिप देखिए, जहां खुली खिड़की से चीता लोगों के घर में घुस जाता है और उसको एक ही हमले में मुंह में दबाकर वहां से चलता बनता है। इस तरह शिकार करना चीते की स्पेशलिटी है। Leopard versus hyena. अब जरा इस वीडियो पर नजर डालिए, जहां मेल leopard भोजन के लिए हाइना से लड़ रहा है। ताकत में खुद को ज्यादा आंकने के बाद ये जीव उसे भोजन के लिए दूर भगाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन हाइना भी कहां आसानी से हार मानने वाला है। ये जीव तेंदुए के साथ अपना भोजन शेयर करने के मूड में नहीं है। आखिर में एक अजीबोगरीब चीज होती है। तेंदुआ हाइना से लड़ने की कोशिश करता है, जिसके बाद ये जीव भोजन को छोड़कर थोड़ी देर के लिए पीछे हट जाती है और इतनी देर में तेंदुआ अपनी फ्लेक्सिबिलिटी का कमाल दिखाकर शिकार को लेकर पेड़ पर चढ़ जाता है। हाइना उसे रोकने के लिए उसके पीछे भागती है, लेकिन वो कहते हैं ना, अब पछतावे होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। यहाँ तेंदुआ भी शिकार चुग कर फुर हो गया है। Leopard catching bird. ये बात सोलह आने सच है कि leopard को जंगलों में अकेले समय बिताना अच्छा लगता है। जमीन पर रहकर भी ये जीव पानी के या आसमान के शिकारी से उलझने के लिए तैयार रहते हैं। अब जरा इस क्लिप पर अपनी नजर डालिए। ये है एक जवान मेल तेंदुआ जो आसमान की दो बड़ी पक्षियों पर धावा बोलने जा रहा है। तेजी के साथ ये जीव उनकी तरफ आता है और हमला करने में सफल साबित होता है, लेकिन आसमान में उड़ने वाले शिकारी खुद को छुड़ाकर भागना जानते हैं, जैसा कि इस वीडियो में भी हो रहा है। पक्षियों को अपने काबू में लेना लैंड एनिमल्स के लिए काफी मुश्किल होता है, फिर चाहे वो कोई मामूली सी पक्षी ही क्यों ना हो। Leopard versus warthog. Leopard और वॉर्थडॉग के बीच का रेसलिंग शो शायद आपको बहुत पसंद आए, क्योंकि इस क्लिप में दोनों ही जीव अपनी पूरी ताकत का जोर लगा रहे हैं। लेकिन हम सभी जानते हैं कि इस लड़ाई का अंजाम leopard के हक में ही आने वाला है। हालांकि इस वॉर्थडॉग के शरीर का आकार तेंदुए के बराबर है, लेकिन तेंदुआ अपने शिकार पर बाजी मारना जानता है। केवल एक हमला और ये शिकार उसकी पकड़ में। इसे कहते हैं चेक एंड मेट। अब वॉर्थडॉग खुद को बचाने के लिए टेढ़ी चाल चलने की कोशिश जरूर करेगा, लेकिन तेंदुए ने इस जीव को गर्दन से पकड़ा है, जिसकी वजह से उसका बचना काफी मुश्किल है और आगे होता भी कुछ ऐसा ही है।
Leopard versus impala. Leopard को साइलेंट किलर किसी खास वजह से ही कहा जाता है। ये जीव छिपकर शिकार तो करते ही हैं, साथ ही अपने शिकार को बचने का एक भी मौका नहीं देते, जैसा कि इस वीडियो में भी हो रहा है। घास में छिपकर तेंदुआ हिरन के झुंड पर नजर रखे हुए है। हिरणों को तेंदुए की मौजूदगी का एहसास होते ही ये जीव वहां से भागने का प्रयास करते हैं, लेकिन leopard काफी फुर्ती के साथ हिरन को अपने पंजों में दबोच लेता है। ऐसा करने में इसे केवल कुछ ही सेकंड्स का समय लगता है। हिरन के खिलाफ शिकार करते हुए तेंदुए की स्पीड कुछ ऐसी होती है। ये जीव एनिमल किंगडम के बाकी सदस्यों को ताकत में खुद से कम आंकते हैं और केवल एक ही हमले में उनका काम तमाम कर देते हैं। Leopard versus gazelle. इस शॉट को देखकर आप समझ ही गए होंगे कि तेंदुए का शरीर किस हद तक फ्लेक्सिबल होता है। ये घास में अपने शिकार को छिपाने के लिए काफी नीचे झुक जाता है। इस वीडियो में फीमेल leopard घास चर रही गैजल की तिगड़ी पर अपनी नजर बनाए हुए है। धीरे धीरे ये उनके काफी करीब आ जाती है और सही समय का इंतजार करती है। फिर एक धमाके के साथ ये उन पर हमला कर देती है और सही वक्त पर गैजल को अपने मजबूत पंजों में फंसा लेती है। ये देखिए, इसके हमले की टाइमिंग और गैजल के भागने की टाइमिंग कितनी सटीक है। केवल एक सेकंड में बाजी पलटना कोई तेंदुए से सीखे। Leopard and honey badger. Honey badger leopards के सबसे पसंदीदा भोजनों में से एक है। यहाँ तक कि हाइना और लायन भी इस जीव को अपना भोजन बनाने से कतराते हैं, लेकिन हनी बैजर कोई कमजोर शिकारी नहीं है, बल्कि ये काफी बहादुर योद्धा है जो अपने शिकारियों से बहादुरी से लड़ना जानते हैं। मरते दम तक ये जीव खुद को बचाने और दुश्मन को हराने का साहस नहीं छोड़ते। आप देख सकते हैं कि आकार में छोटा होने के बाद भी ये जीव कितनी बहादुरी से तेंदुए पर भारी पड़ रहा है। इसके विश्वास को देखकर तेंदुए को भी अपनी एबिलिटी पर शक होने लगता है और वो वहां से भाग जाता है। जो लोग नहीं जानते उन्हें मैं ये बात बता दूं कि जब लड़ाई की बात आती है तो हनी बैजर दुनिया के सबसे खूंखार शिकारियों में से एक होते हैं। ये वो जीव हैं जो कोबरा को भी अपना भोजन बनाना जानते हैं। सांप का जहर हनी बैजर पर कोई असर नहीं डालता और शायद यही वजह है कि ये शिकारी अपने ऊपर काफी विश्वास रखता है और आसानी से हार नहीं मानता। हनी बैजर शेर से भी भिड़ने से पहले दो बार नहीं सोचते। कभी अचानक अगर इस पर हमला हो भी जाए तो ये एक केमिकल लिक्विड को छोड़ते हैं जिसकी महक इतनी गंदी होती है कि बाकी जानवर वहां से खुद ब खुद भाग जाते हैं। तो दोस्तों ये थे एनिमल किंगडम के सबसे खूंखार शिकारी के शिकार करने का तरीका, जो बाकी जीवों से बेहद अलग है। हवा से तेज भागने की ताकत के साथ साथ पानी, जमीन और पेड़ों पर चढ़ने की क्वालिटीज के साथ इनको फूड चेन के सबसे टॉप प्रेडेटर्स कहा जाता है। तो दोस्तों आपको इनमें से सबसे कमजोर जानवर कौन सा लगा comment करके जरूर बताइए। और अगर इस वीडियो से आपको कुछ नया जानने या सीखने को मिला या फिर इंटरेस्टिंग लगा तो प्लीज इस वीडियो को एक लाइक करके अपने फ्रेंड्स और फैमिली में से जरूर शेयर करें। और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन आइकन को ऑन कर लीजिए ताकि हमारे आने वाले वीडियोस आप मिस ना करें। मिलते हैं फिर किसी वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।